हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ चंचल और मेरे चैनल सी आर के रेसिपीज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बनाने वाली हूँ इंस्टेंट अचारी मसालेदार बैंगन की रेसिपी बहुत बढ़िया ये बनते हैं, बहुत टेस्टी ये बनते हैं अब मैं इसमें नमक लिए हैं वन टेबल स्वोन और हल्थी पोडर मैं अधिकी वाली मिर्च में इसमें हाफ टेबल स्पून डालोंगी जर्णा कित रेसिपी पॉर्टर मैं इसमें पॉर्थी ये रेसिती ये सिसटेंगी आप चाहें तो आमचूर भी आड़ कर सकते हैं जो भी आपका मन करें वो इसमें आड़ कर सकते हैं खटा मसाले चाहिए अब मैं बैंगन को चार हिस्सों में काट लोगी और बैंगन के अंदर हर तरिफ से इसको फिला लोगी मसाले को तो इस तरीके से अगर आप बनाते हैं इसको तो इसका फ्लेवर बिल्कुल चटपता सा, तीखा सा, नमकीन भी और खटा सा आता है इसको आप पराठे के साथ, पूरी के साथ, किसी भी तरीके की पूरी के साथ इससे आप खा सकते हैं और अगर आप नॉर्मल इसको ऐसा खाना चाहें दही के साथ तो भी इसको खा सकते हैं बहुत बढ़िया इसका टेस्ट आता है बहुत बढ़िया यह लगता है बिल्कुल अचार की दरा लगता है जसी कि बैंगन का चार डालते हैं हालक कि बैंगन का चार नहीं बनता है लेकिन इस तरीके से आप बनाते हैं तो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे बैंगन का चार बना जादा स्पाइस ही नहीं होता है अबस लालती की मिर्च होती है तो उससे थोड़ा सा अच्छा लगता है खाने में परहंटे के साथ भी तो देखिए वैसे इसका रेडिमीड मसाला भी बजार में मिल जाता है आप चाहे तो वह ला सकते हैं तो देखिए सारे बैंगन मसाले के अब मुझे इसको लो फ्लेम पे कम से कम 20 मिनट के लिए पकाना है तो बीच बीच में चलाते रहेंगे इस तरीके से गुमा गुमा कर ताकि हर तरफ से यह अच्छी तरीके से पक जाए लो फ्लेम ही रखिएगा तेज फ्लेम बिल्कुल ना रखिए तो देखिए अच्छी इस तरीके से बन जाते हैं जब इस तरीके से आप सेकते हैं इसको लो फ्लेम पे बहुत बढ़िया इसका टेक्स्चर आता है तो देखिए गल बी चुके है पर थोड़ी दिर में से भी और पकाऊंगी तो देखिए इनका कलर भी चेंज हो चुका है और इसमें से बैंगन मसालेदार रैडी हो चुके हैं तो आप इसे ट्राइ कीजिए ये रेसिपी को बहुत असानी से बनाया जा सकता है इंस्टेंटली ये बन जाती है तो मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले इस तरीके से आप इसे ट्राइ करें रोटी के साथ भी इसे जब खाते हैं तो बहुती टेस्टी बहुती लाजवाब इसका टेस्ट आता है तो मेरी चैनल पे अगर आप नए है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले से इजी तरीके से instantly मैं recipe बनाऊं ताकि आपको भी बनाने में कोई परिशानी ना हो फिर भी आपको कोई परिशानी होती है तो आप मुझे comment करके पूप सकते हैं आप मुझे email भी कर सकते हैं और आप मुझे Facebook पे Instagram पे Twitter पे भी follow कर सकते हैं सो ऐसे ही मेरी वीडियोस को देखती रहिए और अपना ध्यान रखिए